नमस्कार, BN परिवार में आप सभी का स्वागत है। आशा है कि आपके परिवार में सब कुशल मंगल होगा। तो ये स्टॉक ऑफ द वीक का सातवां एपिसोड है। आशा है कि आपने पिछले छः एपिसोड देख लिए हैं और उनसे आपने अपने trade एनालिसिस और स्टॉक एनालिसिस में इम्प्रूवमेंट किया है। तो आज के इस एपिसोड में हम जिस स्टॉक की बात करने जा रहे हैं वह है Mahindra CIE automotive limited. तो बेसिकली जैसे कि इसका नाम बता रहा है कि महिंद्रा ग्रुप की कंपनी है, लेकिन ये नाम जो है थोड़ा सा मिसलीडिंग है। महिंद्रा ग्रुप की कंपनी तो ये है क्योंकि महिंद्रा के पास इसमें स्टेक है करीब साढ़े ग्यारह परसेंट, ग्यारह दशमलव चार चार परसेंट, लेकिन मेन ये एक्चुअली जो सी आई ई है ये स्पेन का एक ऑटोमोटिव मल्टीनेशनल ग्रुप है, उसकी कंपनी है। तो सी आई ई के पास इसमें अगर आप देखेंगे तो करीब इकसठ परसेंट के आसपास स्टेक है, sixty point seven five to be precise. तो sixty point seven five of C I E और एम एन एम का eleven point four four percent, it makes it seventy two point two percent almost. Okay, so basically ये करते क्या है, ये बेसिकली आप ये कह सकते हैं कि ऑटो एंसिलरी एक कंपनी है। तो ये करती क्या है, फोर्जिंग करती है, stampings, gears, casting, magnetic products, ये देख पा रहे होंगे आप फोर्जिंग का, स्टैम्पिंग का, uh, है ना, तो एल्युमिनियम कास्टिंग, ये सब, ये बेसिकली आप कह सकते हैं कि जैसे प्रिसीजन जो कंपोनेंट यूज़ होते हैं ऑटोमोटिव इंडस्ट्री में, उसका काम करती है। तो ब्रॉडली अगर आप देखेंगे तो ये कुछ 49% इनकी जो सेल्स है वो आती है आ, इंडिया से, और जो बाकी 51% सेल्स है वो आती है यूरोपियन यूनियन कंट्रीज से। ये बहुत ही आप कह सकते हैं कि रॉ मटेरियल और इन सब का जो प्राइसेस का इम्पैक्ट है इस ऐसे बिजनेस में आ जाता है, और चूँकि ये साइक्लिकल ऑटो इंडस्ट्री से रिलेटेड बिजनेस है तो ऑलरेडी इसमें साइक्लिकलिटी है, तो ऐसे बिजनेस में कंसिस्टेंटली प्रॉफिट बनाना थोड़ा मुश्किल काम हो जाता है। तो आइए थोड़ा सा देखते हैं नंबर्स का। बाकी इसमें तो आपने आ, देख लिया, देख लेते हैं। अच्छा, एक बार वेबसाइट पे कुछ है तो ओवरव्यू वगैरह है, leading truck forging supplier and what not, और ये सब है। मैनेजमेंट देखते हैं कि कौन है जो सीईओ इनके जो है चेंज हुए अभी जून में। आप देखेंगे तो इसमें टॉप मैनेजमेंट में आप देखेंगे तो आपको आ, इंडियन नहीं दिखाई देंगे यहाँ पे, इसके नीचे ये इंडियन आपको दिखाई देंगे, प्रॉब्ली because ये ईयू फोकस्ड ज़्यादा है तो इसलिए होगा। ये देखिए, global auto component player C I E automotive group of Spain.
Multi technology company which enables us to be player with complex and value added products. ठीक है, अभी आप देखेंगे तो forgings, castings, magnetics and stampings, ये इन्होंने दिखाया हुआ है कि कौन सा सेगमेंट कहाँ पे है और क्या क्या यूज़ करते हैं। तो ये जैसे गियर है, शाफ्ट है, स्टैम्पिंग्स का सेक्शन ये वाला है जो यूज़ होता है, तो ये सब इन्होंने बताया हुआ है। तो ये आप देख सकते हैं। ये आप ये देखिए इन्होंने डिटेल्स जो है यहाँ पे दिखाई हुई हैं कि कहाँ पे क्या कंपोनेंट है जो ये सप्लाई करते हैं। टू व्हीलर्स में जैसे आप देखेंगे तो ये ऑल्टरनेटर, स्टार्टर मोटर, फेराइट जो मैग्नेट्स यूज़ होते हैं वो, ट्रांसमिशन में जो गियर्स और शाफ्ट है वो, तो ये सब चीज़ें हैं कुछ। कस्टमर्स थोड़े इनके देखते हैं कि कौन कौन है। ये देखिए Bajaj, Bosch, Cat, Daimler, Fiat, Ford, हाँ, तो ये सब आप देखेंगे कि ये कस्टमर हैं इनके। खैर अब आ जाते हैं थोड़ा सा <clears throat> बात करते हैं इनके नंबर्स के बारे में, बेसिक्स। सो ग्यारह हज़ार तिरासी करोड़ कंपनी है करीब, तो आप कह सकते हैं रफली ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए। करंट प्राइस इनका दो सौ नब्बे के आसपास में है। वैसे ये थोड़ा सा पीछे चल रहा है क्योंकि इन्होंने आज का प्राइस अभी अपडेट नहीं किया, तो ये टू एट्टी है, दो सौ अस्सी रुपये स्टॉक प्राइस है और दस हज़ार आठ सौ करोड़ के करीब मार्केट कैप होगा। फिफ्टी टू वीक हाई करीब ही है। स्टॉक का पी छब्बीस के आसपास है, लेकिन पी यहाँ मत देखिएगा क्योंकि प्रॉफिट जो है नॉर्मल नहीं है। बुक वैल्यू 133, आप ये कह सकते हैं कि almost double, more than slightly double पे trade कर रहा है बुक वैल्यू के हिसाब से। डिविडेंड नहीं पे करती है, फेस वैल्यू 10 है, R O E R O C काफ़ी ख़राब है, <clears throat> ऑल टाइम हाई से करीब 25% ये डाउन है। डेट टू Equity आप देखेंगे तो मैनेजेबल है, कुछ खास नहीं, अलार्मिंग सिचुएशन पॉइंट टू फाइव है। प्रमोटर होल्डिंग काफ़ी हाई है, जैसे अभी हमने बात की थी 72.2%। वर्किंग कैपिटल डेज निगेटिव है, बेसिकली ये निगेटिव वर्किंग कैपिटल का बिजनेस है। इसमें जो कैश कन्वर्जन साइकिल है वो भी निगेटिव है। तो बेसिकली इसमें आप नेट नेट आप देखेंगे तो इस बिजनेस में आपके पैसे लगे ही नहीं होते, आपके पैसे तो आ, आ, आपको हमेशा पैसे पहले मिल जाते हैं और आप बाद में देते हैं, तो वैसा बिजनेस है। अच्छा फ्री कैश फ्लो जनरेट कर रही है कंपनी। दस साल का पीई देखेंगे तो वो भी ऑलमोस्ट उतना ही है जितना अभी चल रहा है, तो आ, आप ये कह सकते हैं कि stock is sort of in you know coming into momentum. अभी अभी ये अट्ठाईस अट्ठाईस के ऊपर जाएगा पीई इसका, तब आप कह सकते हैं कि एक्चुअली मोमेंटम में आ गया। डेट अगर आप देखेंगे तो बारह सौ छियासठ करोड़ रुपए है, एबिट सात सौ साठ करोड़ रुपए। तो इंटरेस्ट अगर आप देखेंगे तो एबिट के कंपैरिजन में बहुत कम है, which means कि डेट सर्विसिंग, बोरोइंग्स को सर्विस करने में कंपनी को कोई इशू नहीं हो रहा है। सेल्स अगर आप देखेंगे तो ऑलमोस्ट आप ये कह सकते हैं कि वन टू वन बेसिकली जितनी सेल्स है ऑलमोस्ट उतनी Market कैप है। अब ये सेल्स थोड़ी इसलिए कम है क्योंकि इसमें अभी कोरोना इम्पैक्टेड क्वार्टर भी होंगे, तो अगर आप इसको नॉर्मलाइज कर देंगे तो बारह हज़ार करोड़ ग्यारह हज़ार करोड़ रुपए के आसपास सेल्स पहुंच जाएगी। कंटिंजेंट लाइबिलिटीज़ लो हैं, which is great. Contingent liability आप हमेशा चाहेंगे जितनी कम हो उतना अच्छा है, ठीक है। अब देख लेते हैं थोड़ा सा इनका पी रेशियो आप देखेंगे तो ये नंबर्स कुछ बहुत खास नहीं है। आ, ये देखिए, ठीक है, expected to give good quarter. अब इनका आप देखेंगे तो किसके साथ है जो पीयर ग्रुप है इनका, है ना, तो देखिए सोना B L W precision wire, तो अब ये देखिए सोना बी एल डब्ल्यू तो रिसेंट I P O है, मोस्टली ई वी के साइड है। भारत फोर्ज आप कह सकते हैं ट्रेडिशनल पीयर है इनका। भारत फोर्ज आप देखेंगे तो वो काफ़ी <clears throat> rich वैल्यूएशंस पे trade कर रहा है और ये काफ़ी चीप वैल्यूएशन पे trade कर रहा है। अब सवाल ये है कि कब तक, कब तक ये जो है चीप वैल्यू, अच्छा कोई वजह है, ऐसा नहीं है कि कोई वजह नहीं है कि ये इतने सस्ते वैल्यूएशन पे क्यों trade कर रहा है ना, उसकी वजह भी है। आप ऑल टाइम हाई देखेंगे तो तीन सौ चौरासी रुपये है। अब ये देखिए बारह सौ साठ करोड़ रुपए है, तो ये एम्प्लॉय कॉस्ट है इनके, है ना, सैलरी और ये सब वगैरह आप देखेंगे तो। सेल्स ये देखिए करीब दो हज़ार करोड़ रुपए अभी ये पोस्ट कर रहे हैं, इक्कीस सौ करोड़ दो हज़ार करोड़ रुपए है ना, तो ये थोड़ा इम्प्रूव होगा तो चीज़ें बेटर हो सकती हैं। आप ये देखेंगे तो मार्जिन्स डिसेंट पोस्ट कर रहे हैं, बहुत अच्छे नहीं, तेरह परसेंट के करीब है। आप एक्सपेंसेस में देखेंगे तो रॉ मटेरियल की कॉस्ट जो है थोड़ी सी बढ़ गई है, है ना, एम्प्लॉय कॉस्ट थोड़ी कम हो गई है लेकिन रॉ मटेरियल कॉस्ट थोड़ी बढ़ गई है, तो वो आप कह सकते हैं थोड़ा प्रेशर है मार्जिन का। उसके अलावा अगर आप देखते हैं तो ये कंपनी मतलब सेल्स वगैरह इन्होंने डिसेंटली ग्रो की है, आ, लेकिन उतना आप ये कह सकते हैं कि बहुत अच्छा कोई ग्रोथ नहीं रहा है। ऑपरेटिंग प्रॉफिट मार्जिन काफ़ी फ्लक्चुएट होता रहा है, माइनस वन परसेंट से लेके तेरह परसेंट तक। आ, तो जब तक ये इसमें थोड़ा कंसिस्टेंसी नहीं आएगी तब तक वो बिजनेस प्रेडिक्टेबिलिटी नहीं हो पाएगी, और अगर बिजनेस प्रेडिक्टेबल नहीं है तो ग्रोथ और वो सब आ, के बारे में सवाल करना तो बेईमानी है, और अगर ग्रोथ वगैरह नहीं है तो Market जो है इनको अच्छा वैल्यूएशन नहीं देगी। ऐसा ही Market हमेशा चीज़ें देखती है। ये देखिए सेल्स ग्रोथ है ना, वो कभी दस साल में काफ़ी अच्छा है, पाँच साल में ख़राब हो गया, तीन साल में नेगेटिव सेल्स ग्रोथ है, लेकिन ट्रेलिंग ट्वेल्व मंथ्स में थोड़ा डिसेंट है। लेकिन इसमें आप ध्यान रखें कोरोना वाला इम्पैक्ट है, उसकी वजह से बेस चेंज हो गया। प्रॉफिट ग्रोथ भी वैसे ही है, स्टॉक प्राइस में इसीलिए कुछ खास मूवमेंट नहीं हुआ है, आर ओ ई काफ़ी ख़राब रहा है। खैर शेयर कैपिटल आप देखेंगे तो ये पिछले पाँच छः साल से कांस्टेंट है, थ्री सेवेंटी एट करोड़ के आसपास में है। रिजर्व्स अगर आप देखें तो जो है बढ़ रहे हैं, बोरोइंग्स पहले से घट रही हैं, which is a good news. और घटा दें बोरोइंग्स तो बोरोइंग्स घटाने से होता क्या है, बोरोइंग्स घटती है तो दो दो इम्पैक्ट आते हैं। सबसे पहला तो ये आता है कि जो आपका इंटरेस्ट कॉस्ट है ये घट जाता है, ठीक है, ये जैसे जैसे आपका जो लोन है वो घटता जाएगा वैसे वैसे इंटरेस्ट कॉस्ट घटती जाएगी, और जैसे जैसे इंटरेस्ट कॉस्ट घटती जाएगी वैसे वैसे आपका नेट प्रॉफिट बढ़ता जाएगा। तो एक तो इम्पैक्ट आएगा कि डायरेक्टली बॉटम लाइन इंक्रीज हो जाएगी। अब बॉटम लाइन इंक्रीज हो जाएगी तो आप देखिए अगर सेम पीई भी रखना और अगर नीचे का ई बड़ा कर दिया आपने, ठीक है, नीचे का ई बड़ा कर दिया और पीई अगर आपको सेम रखना है तो प्राइस को इंक्रीज होना पड़ेगा। तो एक तो इम्पैक्ट ही आएगा। दूसरा, Market जो वैल्यूएशन देती है वो सिर्फ Market कैप पे नहीं देती, वो देती है दस प्लस डेट कहाँ गया ये, ठीक है, तो इसको बोलते हो आप enterprise value, market cap plus debt. अब डेट नीचे जा रहा है और वैल्यूएशन सेम रखना है तो Market कैप को वहां से भी तो ऊपर जाना पड़ेगा। तो मल्टीप्लायर इंपैक्ट आता है जब जब आप जो है लोन पे ऑफ करते हैं, जब जब आप बोरोइंग्स रिड्यूस करते हैं, तब जो है खासतौर से वैसी कंपनियां जिसमें बोरोइंग्स काफ़ी ज़्यादा होती है, क्योंकि उसमें EV as a valuation metric सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है rather than market cap. CFO वगैरह आप देखेंगे तो ये काफ़ी बुरे समय से गए हैं, लेकिन सीएफओ इनका डिसेंट है। उसके पहले आप थोड़ा सा देख लेते हैं। अदर लाइबिलिटीज़ रिसेंटली बढ़ गई है, उसकी वजह ये है, अब इसमें डिटेल्स नहीं दिया है, खैर जाने दीजिए। फिक्स्ड एसेट थोड़ा बहुत इंक्रीज़ हुआ है बट कुछ खास नहीं, आप ये कह सकते हो शायद रीस्ट्रक्चरिंग और मर्जर्स की वजह से हुआ होगा। इन्वेंट्रीज आप देखेंगे तो स्लाइटली बढ़ गई हैं, ट्रेड रिसीवेबल काफ़ी बढ़ गए हैं, but nothing alarming as such. CFO कभी इनका निगेटिव नहीं हुआ, ये एक अच्छी बात है। अब इनके ये देखता है debtor days, inventory days, days payable, ठीक है। तो आप देखिए ये अगर आप देखेंगे इन तीनों से तो आपको ये मिल जाएगा कैश कन्वर्जन साइकिल, ठीक है। तो इसमें क्या हुआ कि कैश कन्वर्जन साइकिल इनका नेगेटिव है, वर्किंग कैपिटल डेज नेगेटिव, मतलब इनके खुद के पैसे बिजनेस को बस रन करने में तो लगे ही नहीं है, ठीक है। तो ये काफ़ी अच्छी बात है, लेकिन आरओसी उसके बाद भी काफ़ी ख़राब है। प्रमोटर्स की स्टेक हमने अभी जैसे स्टडी किया था कि ये सीआईई ग्रुप की स्टेक है 60.75 है, महिंद्रा एंड महिंद्रा की जो है एक्चुअली 11.44% है, और F I Is they like this stock, तो करीब साढ़े दस परसेंट स्टेक है उनके पास। और डी I Is ने स्टेक अपनी थोड़ी बढ़ा दी है क्योंकि एफ I Is ने थोड़ी घटा दी है, तो डी I Is के पास करीब आठ percent, seven point eight four percent stake D I Is के पास है। तो आप ये कह सकते हैं कि इंस्टीट्यूशनल फेवरेट स्टॉक है। पब्लिक में आप देखेंगे तो nine point five two percent है, लेकिन उसमें से अनिल हरिदास के पास one point four seven percent है, और ये अंजलि पवार हरिदास है ना, ये शायद ये फैमिली है और शायद ये मैनेजमेंट में होंगे प्रॉब्ली, तो उनके पास one point three five percent ये trade नहीं करते हैं, तो आप ये सेफली रिमूव कर सकते हैं। ये अगर आप दोनों रिमूव कर देंगे तो कुछ साढ़े छः परसेंट ही पब्लिक में स्टेक बचेगी, बाकी जो है सारा जो है फ्लोट अवेलेबल नहीं है trade के लिए।
सो ये रहा थोड़ा सा बिजनेस के बारे में। अब आते हैं थोड़ा सा चार्ट वार्ट देखते हैं इनका। तो उसके पहले आप देख लीजिए, ये जो है बिजनेस जो है टर्न अराउंड हो रहा है, सेंटिमेंट ठीक है इंडस्ट्री के, लेकिन प्रॉब्लम्स क्या हैं? प्रॉब्लम यह है सेमीकंडक्टर चिप की शॉर्टेज, रॉ मटेरियल प्राइसेस बढ़ रहे हैं, एनर्जी कॉस्ट बढ़ रही है, कोविड का इम्पैक्ट आप कह सकते हैं। तो ये कुछ थोड़ा प्रॉब्लमेटिक एरिया है। और इनके अगर टॉप फाइव कस्टमर देखोगे तो बत्तीस परसेंट जो है वहीं से आता है आ, आ, क्या सेल्स। और अगर आप इंडिया में देखेंगे तो सेल्स आती है 49 परसेंट और यूरोपियन यूनियन से आती है 51 परसेंट। और <clears throat> ये ब्रॉडली आप देखेंगे तो पर्सनल व्हीकल, कमर्शियल व्हीकल, ठीक है, और लाइट व्हीकल्स और medium to heavy you know commercial vehicles, तो उन सेगमेंट में काम करते हैं। टू व्हीलर में अगर आप देखें इंडिया में तो 10-11 परसेंट की ग्रोथ आ सकती है अगले पाँच छः साल में सी ए जी आर के टर्म्स में। लाइट व्हीकल्स में अगर आप देखेंगे तो साढ़े छः सात परसेंट के करीब, और एम एच सी वी में अगर आप देखें तो करीब दस परसेंट के करीब। लेकिन ई यू से इनका काफ़ी अच्छा सेल्स आता है, तो वहाँ पे जो है ग्रोथ काफ़ी कम है, वहाँ पे सिर्फ पाँच परसेंट है लाइट व्हीकल्स की, और एम एच सी वी की तो सिर्फ एक डेढ़ परसेंट के करीब है। तो ये रहा इनका बिजनेस के बारे में। अब आइए थोड़ा सा इनका चार्ट एनालाइज करते हैं। तो सबसे पहले तो मंथली पे जाते हैं और फिर देखते हैं कि आ, क्या है, कैसा है। तो ये हमने अगर आप देखिए ओपन किया इनका चार्ट वीकली, ठीक है। तो अब शुरू से देखते हैं थोड़ा सा कि क्या कैसे हुआ है, बिजनेस की स्टोरी कैसे जो है पैन आउट हुई है। तो अगर हम ये देखते हैं तो यहाँ एक फीचर होता है गो टू का, उससे भी कर सकते हैं, खैर कुछ तो प्रॉब्लम है एनीवे। तो ये देखते हैं, अगर हम ये देखें, अगर मंथली इनका चार्ट ओपन करें तो आप देखिए इसमें क्या दिख रहा है आपको। आपको दिख रहा है ये मल्टी ईयर ब्रेकआउट है, राइट। तो ये 2008 में इसका आईपीओ आया, 2007 में। आ, तो ये अगर आप देखें तो 2007 में आईपीओ आया, तो वहीं पे जनवरी फरवरी में अमेरिकन फाइनेंशियल क्राइसिस आ गई उनके हाउसिंग डेट Market में जो बबल था उसकी वजह से। तो स्टॉक जो है पीक कर गया 384। तो वो जो अभी हमने हाई देखा था जहाँ से अभी ये 25% डाउन है, वो एक्चुअली 2008 में बनाया था उसने, है ना। तो करीब 11 साल हो गए, 11 साल पहले इसने ये हाई बनाया था। अब ये हाई यहाँ से उसके बाद ये देखिए, इसीलिए वो बिजनेस ग्रुप बड़ा अच्छा है, एमएनसी कंपनी है, मैनेजमेंट कॉम्पिटेंट है, they won't do anything wrong, corporate governance अच्छी है, लॉन्ग टर्म इन्वेस्टर बन जाते हैं, वो सब नॉनसेंस है। Don't do that.
Always look at the chart. जब तक आपको Market का ओपिनियन नहीं समझ में आता तब तक आपको कुछ नहीं करना है, और Market से ज़्यादा आपको नहीं पता है, तो ये बात आपको ध्यान में रखनी है। ये देखिए, तो यहाँ पे 380 वाला जो स्टॉक था वो कहाँ पे पहुँच गया, 40 रुपए पे पहुँच गया। Imagine this, one tenth, ninety percent, you lost ninety percent of your money if you put money here and this sat there without looking at the charts. तो चार्ट को देखना है, 2009 में बॉटम बना, उसके बाद बहुत अच्छी रिकवरी 140 के अराउंड गया, लेकिन वो रिकवरी, अ, सस्टेन नहीं कर पाई और 2013 तक वापस से ये वहीं पहुंच गया जहां शुरू किया था, 35, 36 के अराउंड में वापस पहुंच गया। अब ये जब 2013 में आप ये कह सकते हैं कि ये वो दौर था जब 2014 के इलेक्शन की तैयारियां, अ, पीक पे थी, वहाँ पे स्टॉक ने बॉटम बनाया और अल्टीमेटली वो दिसंबर 2013 से इसने फिर अच्छा रिकवरी दिखाया और 2015 तक वापस 290, 300 के अराउंड में trade कर रहा था। लेकिन ये यहाँ पे वॉल्यूम नहीं है, उसके बाद ये ऐसा trade हो रहा था, तो उसके बाद ये रेंज में चला गया और कुछ खास बुरा नहीं किया, लेकिन बहुत अच्छा नहीं किया। आप देखेंगे जनवरी फरवरी 2016 Market के लिए काफ़ी ख़राब रहा है, तो यहाँ पे भी ख़राब है। उसके बाद अगर आप यहाँ देखेंगे तो 2017-2018 में ये 160 वाला स्टॉक जो है गया तो 300 तक, तो आप कह सकते हैं ऑलमोस्ट डबल हो गया। बट ये देखिए अगस्त 2015 में ऑलरेडी वो 300 पे था, तो मतलब आप उस सेंस में देखेंगे तो 2017 की बुल Market में इसके लिए कुछ नहीं हुआ। तो एक और चीज़, जो ये लोग बोलते हैं ना कि बुल Market में तो सभी पैसा कमा रहे हैं, वो भी नॉनसेंस है। ऐसा थोड़ी ना कि ये स्टॉक लोगों ने होल्ड नहीं किया होगा 2017-2016 में, होल्ड किया होगा ना, तो उन्होंने तो पैसे नहीं कमाए। तो ऐसे बहुत से स्टॉक होते हैं जो नहीं चलते। तो ये जो लोग बोलते हैं ना कि बुल Market में सभी पैसे कमा रहे हैं, भैया आप अपना सी ए जी आर बताओ, फिर पता चलेगा कि आप वाकई में पैसे कमाते हो या नहीं। खैर, तो यहाँ पे आप देखेंगे तो, अ, मई 2019 में इसके बाद फिर से मैसिव डिप, और, अ, कोरोना के समय में वो थोड़ा सा लग रहा था शायद, अ, कुछ इम्प्रूवमेंट आ सकता है, वॉल्यूम वगैरह पिक कर लिए थे दिसंबर नवंबर में, लेकिन जनवरी फरवरी में इधर फिर इनकी हालत ख़राब हो गई और फिर ये फिर से वापस नीचे चले गए और 60 के करीब पहुंच गए। 60 से अच्छी खासी रिकवरी दी है, अभी वापस 280 के आसपास में trade कर रहा है। So I, uh, what do we see here, तो आप कुछ देखते हैं, एनालिसिस करते हैं इसकी। तो आगे अभी आप ये देखेंगे तो ये देखिए, ये एक तो आप फॉलिंग ट्रेंड लाइन ड्रॉ करते हैं तो प्रॉब्ली आप ये कह सकते हैं कि इसका ब्रेकआउट होने वाला है। लॉग चार्ट हटा देंगे तो काफ़ी ख़राब हो जाएगा। अच्छा, जो बहुत जिसमें रेंज में काफ़ी डिफरेंस होता है इस साइड, जितना ज़्यादा प्राइस में डिफरेंस हो आप समझ लीजिए उसमें लॉग चार्ट की महत्ता ज़्यादा है। तो आप ये देखिए, ये एक फॉलिंग ट्रेंड लाइन का ब्रेकआउट है। उसके अलावा आप ये कह सकते हैं कि ये एक फ्लैट लाइन ब्रेकआउट है, ठीक है। तो अब ये 305 के ऊपर जाता है तो आप ये कह सकते हैं कि फिर वो 384 वाला हर्डल बचेगा। खैर अभी के लिए आप ये कह सकते हैं कि आ, ब्रेकआउट, सॉर्ट ऑफ ब्रेकआउट की लाइन पे ही है। तो वीकली में अगर आप देखेंगे तो शायद कुछ खास दिख नहीं रहा है। ये आ, आप कह सकते हैं कि एक सपोर्ट है। अब डेली में इसके थोड़ा सा चले जाते हैं तो आप देखेंगे कि ये जो है रीटेस्ट कर रहे हैं ना, तो ये काफ़ी अच्छा है। आप ये कह सकते हैं कि मल्टी ईयर ब्रेकआउट है, ऑटोमोटिव इंडस्ट्री का है, टर्न अराउंड बिजनेस है। मल्टी ईयर ब्रेकआउट होने की वजह से आप समझते हैं कि Market का ओपिनियन है कि ये टर्न अराउंड बिजनेस है। आपको एनालिसिस करेंगे तो भी आपको दिखेगा कि ये टर्न अराउंड बिजनेस है। तो ये आप इसमें जो है स्टॉप लॉस रखना है तो आप ये थोड़ा सा नीचे स्टॉप लॉस रख के, क्योंकि मल्टी ईयर ब्रेकआउट है, फालतू में आप जो है trade से बाहर फेंक दिए जाएंगे और फिर स्टॉक चल जाएगा। तो ये देखिए काफ़ी अच्छे वॉल्यूम के साथ ऊपर गया, लेकिन आज की जो सेलिंग है वो काफ़ी डिसेंट वॉल्यूम के साथ है, तो it will take some time, है ना। तो अभी देखते हैं, ये प्रॉब्ली it should hold है ना 275 का लेवल, और 305 के ऊपर it will catch fire, ठीक है। तो आशा है कि आपने इस एपिसोड से कुछ सीखा होगा, समझा होगा, और अगर आपको ये एपिसोड पसंद आया हो तो LIKE ज़रूर करें, SUBSCRIBE करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। धन्यवाद।